हेलो दोस्तों, नमस्ते, गुड इवनिंग। कैसे हैं? I hope सब लोग बहुत अच्छे होंगे। Happy Ganesh Chaturthi to all of you. आज मैं एक रेसिपी लेके आ गई हूँ laddu की। बहुत ही अच्छा ये laddu बनता है। थंबनेल से आपको पता चल गया होगा कि फोर स्पून से बनेगा। हाँ, फोर स्पून से ही बनता है क्योंकि इसमें फोर स्पून घी ऐड करते हैं, उससे ही बनता है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं यहाँ पे इंग्रेडिएंट से। एक कटोरी मैंने जो येलो कलर का लिया है, ये दूध का फटा हुआ है। दूध को बहुत अच्छे से नहीं फाड़ना है, आधा ही फाड़ना है, आधा से कम ही फाड़ना है। और यहाँ पे जिस कटोरी से आप Ingredients ले रहे हैं, एक कटोरी हमारा दूध का फटा हुआ रहेगा, फिर रवा रहेगा वन एंड हाफ़ कटोरी, बेसन रहेगा दो कटोरी। तो यहाँ पे मैं रवा को ऐड कर रही हूँ। वन एंड हाफ़ कटोरी लेना है आपको नाप के, और दो कटोरी आपको बेसन लेना है। फिर उसके बाद यहाँ पे आपको ले लेना है ये जो आपका दूध फटा हुआ है। अगर आपके पास कलर नहीं है तो एक ऑप्शन ऑप्शन है कि आप हल्दी पिंच ऑफ ऐड कर सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। क्योंकि कलर अगर आपके पास नहीं है तो आप क्या करेंगे। और यहाँ पे मैं ना फोर स्पून ही सिर्फ घी लूँगी, कोई भी आप घी ले सकते हैं, आप डालडा मत लीजिएगा, कोई भी ब्रांड का आप घी डाल सकते हैं। तो फोर स्पून मैंने यहाँ पे घी लिया है और इसको बहुत अच्छे से यहाँ पे हम मिक्स करेंगे। हाथों की सहायता से इसको आपको गूँथना है। अच्छे से मिक्स करने के बाद जब इसको प्रॉपर अच्छे से गूँथ लेंगे, अगर थोड़ा बहुत आपको ज़रूरत लगती है तो आप इसमें दूध ऐड करके करेंगे, मीन्स कि आपको पानी से नहीं इसको गूँथना है, इसको दूध ऐड करेंगे। फुल क्रीम वाला दूध होता है, उससे आप इसको गूँथेंगे और बहुत ही सॉफ्ट अच्छा सा गूँथेंगे। थोड़ा सा ये हाथ में आपके चिपकेगा तो आप ऑयल या घी कुछ भी लगा सकते हैं। मेरे भी हाथों में चिपक रहा था ये बहुत ज़्यादा, क्योंकि ये थोड़ा सा लसलसा हो जाता है। देखिए यहाँ पे बहुत अच्छे से इसका डो बन गया है और इसको हम रख देंगे पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट के बाद हमको क्या करना है, यहाँ पे हम इसके छोटे-छोटे से लोइयाँ कट कर लेंगे, जैसे हम रोटी की बनाते हैं, बट हमको गोल नहीं बनाना है, हमको इस तरीके का शेप दे देना है। सारे एक साथ आप कट कर लीजिए, फिर उसके बाद इस तरीके का एक शेप दे देंगे तो बहुत ही अच्छा होगा। क्योंकि ये इसको अभी आगे हमें क्या करना है वो आप देखेंगे, इसका प्रोसेस क्या है। बहुत ही अच्छा laddu बनता है। घी डालने का यहाँ पे एक ये होता है कि थोड़ा सा सॉफ्ट रहेगा, बहुत टेस्टी बनेगा। अगर आपके पास दूध फटा हुआ नहीं है, इतना टाइम नहीं है, तो आप डायरेक्ट भी बना सकते हैं और जो रवा और बेसन की क्वांटिटी है उसको भी थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ली है, लोहे की कढ़ाई है, और इसमें मैं ऑयल ऐड कर रही हूँ। यहाँ पे हमें कढ़ाई को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, तेल को भी बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, मीन्स कि हल्का गर्म होगा। जैसे कि जैसे हम समोसा बनाते हैं उसका तेल कैसा होता है, हल्का ही गर्म होता है, तो वैसा ही हमको रखना है। और यहाँ पे जितना हमने ये लोइयाँ बनाई हुई हैं उसको हम इस तेल में ऐड करेंगे। एकदम मीडियम फ्लेम रहेगा। यहाँ पे हम धीरे-धीरे से ऐड करेंगे, क्योंकि जब यहाँ पे हम डालेंगे तो थोड़ा सा हमको सावधानी बरतनी होगी, नहीं तो हमारे हाथ जल जाएंगे, क्योंकि मेरे तो जलते हैं बहुत ज़्यादा ही। <laughs> तो आप यहाँ देख सकते हैं मैंने एक ऐड किया है और ये कितना मतलब तेल कितना गर्म है और कितना ठंडा है आप देख सकते हैं, आपको पता चल रहा है। तो मैंने ऐसे ही करके बहुत सारे इसमें ऐड कर दिए हैं।
जो फटा हुआ दूध है उसको गर्म मत लीजिएगा, एकदम नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाए तभी आप गूँथिएगा रवा और बेसन को। और यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जिस कटोरी से आप नाप करेंगे उसी कटोरी से ही आपको लेना है। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है, इसको पकने में टाइम लगता है, मीन्स कि 10 मिनट से ज़्यादा लगता है क्योंकि ये एकदम स्लो कुक होता है। तो इसमें मैं सारे ऐड कर दूँगी यहाँ पे। और यहाँ पे मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगी कि मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, आप लोग मुझे इतना प्यार दे रहे हैं, सपोर्ट दे रहे हैं, मेरे वीडियोस को पसंद कर रहे हैं, उसके लिए thank thanks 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 thank you very much. और मैं यहाँ पे बोलना चाहूँगी एक और चीज़ कि आप अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा, लोगों को शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा, व्हाट्सअप वगैरह पे शेयर करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। और एक चीज़ और है यहाँ पे कि आप विदाउट स्किप किए वीडियो को देखें, क्योंकि आप स्किप करेंगे तो बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी। और यहाँ पे मैंने फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो रहा है। एक चीज़ यहाँ पे है कि आपने जो दूध फटा हुआ लेना है वो गर्म नहीं होना चाहिए, वो एकदम नॉर्मल टेम्परेचर पे होना चाहिए। अगर आपके पास दूध फाड़ने का टाइम नहीं है तो आप प्लेन दूध से भी इसको गूँथ के बना सकते हैं, बनता है। लेकिन जो दूध फटा होता है उसका टेस्ट को थोड़ा सा अलग आता है। और मैंने जो दूध फटा हुआ लिया है वो मैंने हाफ़ लीटर ही लिया है, मीन्स कि 500 सौ एम एल लिया है। तो आप उतना ले सकते हैं या उससे ज़्यादा, क्योंकि 500 सौ एम एल में बहुत होता है। जितना गाढ़ा मैंने एक कटोरी लिया है उतना क्वांटिटी आप लेके इसको गूँथ के बना सकते हैं। गूँथने के बाद आपको सिर्फ पाँच मिनट ही रखना है। और इसको जब हम बनाते हैं तो थोड़ा दबा दबा के बनाते हैं, ये देखिए, क्योंकि अभी ये फटना चालू नहीं है, ये पक रहा है। इसको धीमे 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 पकने में टाइम लगेगा। जब ये पक जाता है उसके बाद इसको आप पलटिएगा, उसके पहले इसको हाथ बिल्कुल भी नहीं लगाना, ये गलती मत करिएगा, नहीं तो ये फट जाएगा। यहाँ पे देखिए मैंने इसको पलटी कर दिया है कैसे, अभी देखिए नहीं फट रहा है, देखिए अभी किस तरीके का हुआ है, कुछ हुए हैं कुछ नहीं हुए हैं। तो नीचे के साइड का आपको दिख रहा है कि किस तरीके हो गया। तो इस तरीके से धीरे धीरे हमको इसको पलटी करना है। तो ये देखिए यहाँ पे हो चुका है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये थोड़ा थोड़ा पक चुका है। अभी थोड़ा सा टाइम और लगेगा, फिर उसके बाद हम इसको निकाल के इसको हम ठंडा करेंगे। देखिए ये देखिए मैंने गैस को ऑफ़ कर दिया है और यहाँ पे देख सकते हैं ये थोड़ा थोड़ा फट गया है, मीन्स ये फट जाएगा, मीन्स आपको टेन मिनट लगते ही लगते हैं, धीमी आंच पे पकता है तो इसका स्लो कुक प्रोसेस है। तो ये थोड़ा सा है हेक्टिक सा, बट ये अच्छा होता है और इजी मुझे बहुत लगता है। फट चुका है तो ये अच्छा हो चुका है। अभी हम इसको निकाल के रख देंगे, ये ठंडा होगा, एकदम अच्छे से ठंडा होना चाहिए। उसके बाद हमको इसको तोड़ना है, मीन्स कि टुकड़े टुकड़े करना है, जैसे आपके हाथ से ना हो क्योंकि ये कड़क हो जाता है, तो आप किसी खल्लड़ का जो वो रहता है उससे कूट सकते हैं। तब तक हम जब तक ये ठंडा होगा तब तक हम एक कटोरी शक्कर ले रहे हैं यहाँ पे, और हम एक कटोरी से थोड़ा कम हम पानी लेंगे यहाँ पे, क्योंकि हमने जैसे एक एक कटोरी रवा लिया था तो उसके हिसाब से हम यहाँ पे शीरा बनाएंगे। शीरा हम इसको तब तक गर्म करेंगे जब तक ये फास्ट तब तक रखेंगे जब तक ये शक्कर गल नहीं जाती है। और हमको इसको बहुत जैसे कि तार वाली chashni नहीं बनानी, एक मतलब नॉर्मल सी chashni रहेगी। जैसे ही शक्कर गलेगी थोड़ा सा पकाएंगे पाँच मिनट।
मीडियम फ्लेम पे और ये हो जाएगा। यहाँ पे देखिए कि इस तरीके की पक रही है। तो आप आप इतना समझ सकते हैं कि सीरा आप बना सकते हैं, मीन्स कि बहुत ज़्यादा गाढ़ा सीरा नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपका लड्डू जो है वो बहुत ज़्यादा कड़क सा हो जाएगा, क्योंकि हम ये सॉफ्ट लड्डू बना रहे हैं। और यहाँ पे मैंने इलायची ली है, इलायची अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे सिक्स बिग इलायची ले ली है, मीन्स कि अच्छी है। इसकी कोई कोई इलायची होती है उतनी अच्छी खुशबू नहीं होती, बट इसको मैंने बारीक पाउडर बना लिया है और बारीक पाउडर को मैं इस सीरे में ऐड करूँगी जो chashni में बना रही हूँ। तो इस chashni में मैं ऐड कर दूँगी। यहाँ पे देखिए अभी मैं डाल दे रही हूँ इसको। ये जो है हमारा बना हुआ, इसको बारीक बना लेना है अच्छे से कूट के और इसके अंदर हम ऐड कर देंगे। सिर्फ दो मिनट और पकाएंगे और फिर ढक के इसको छोड़ देंगे हम यहाँ पे। उसी से लेना है क्योंकि हमने एक एक कटोरी रवा लिया है और दो कटोरी besan लिया है, तो यहाँ पे हम एक कटोरी ही शक्कर लेंगे और एक कटोरी से थोड़ा कम हम पानी लेंगे। सेम कटोरी का हम नाप लेंगे। अभी ये हमारी chashni ऑलमोस्ट हो चुकी और देखिए इसको मैंने फोड़ लिया है। छोटे बड़े टुकड़े होंगे थोड़े बहुत तो वो चलेंगे, हाथों से भी ये फूट रहे हैं, बट पहले ये हाथ से नहीं फूट रहा था, अभी बाकी ये थोड़ा सा नरम हो चुका है। तो अभी देखिए हाथों से बहुत ईजिली से फूट जा रहा है। तो अभी मैं इसको क्या करूँगी, मिक्सर जार में डाल लूँगी। ये देखिए मैंने इसको जार में डाल लिया है। अभी इसको हम पीस लेंगे। तो इसको देखिए यहाँ पे हम ग्राइंड करेंगे तो मीन्स कि बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करेंगे, जैसे खड़े खड़े टुकड़े होते हैं, रवा जैसा दरदरा होगा, जैसे बारीक रवा होता है ना दरदरा, उतना ही दरदरा ये होना चाहिए। तो आपको एकदम इसको बारीक पाउडर नहीं बनाना। ये देखिए ये पीस के यहाँ पे रेडी हो चुका है। तो ये हमारा एक प्रोसेस पूरा हो चुका है। अभी उसके बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे, जो हमने सीरा बनाया हुआ है, मीन्स कि जो chashni हमारी रेडी है, यहाँ पे मैंने थोड़ा सा बीच में मुनक्का डाला है ओनली। आपके पास अगर dryfruit है तो उसको रोस्ट करके कर सकते हैं। मैंने सिर्फ यहाँ पे किशमिश, मीन्स कि ये किशमिश को ऐड किया है, तो आप ऐड कर सकते हैं। और इसको डालने के बाद, मिक्स करने के बाद हम यहाँ पे जो हमारा सीरा है एकदम हल्का सा गर्म होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, एकदम हल्का सा हम गर्म इसको हम इस इस मिक्सर में मिक्स कर देंगे, इस मिक्सचर में डाल देंगे। सॉरी <clears throat> थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रही होगी आप लोगों को। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको ऐड कर दिया है कलछी की हेल्प से। बहुत ज़्यादा ये गर्म नहीं है, एकदम हल्का गर्म है, ताकि इसको आप अच्छे से हाथों की हेल्प से भी इसको गूँथ सके। तो हम जितना मतलब हमने लिया है अंदाज से हम थोड़ा-थोड़ा मिक्स करेंगे, कहीं ऐसा ना हो कि बहुत गीला हो जाए और हमारा लड्डू ना बने, इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। और इसको अच्छे से हम मिक्स करने के बाद फिर हाथों से इसको हम गूँथ देंगे। ये देखिए अभी ये हमारा पूरा रेडी हो चुका है। अभी हमको इसको शेप देना है। तो यहाँ पे मैंने शेप दे दी है, क्योंकि मैं एक हाथ से शेप दे रही हूँ तो थोड़ा सा शेप इधर उधर होगा, क्योंकि एक हाथ से मैंने फ़ोन पकड़ा है और एक हाथ से ही मैंने शेप दिया है। ये देखिए तो मैं आपको एक बार और दिखा दे रही हूँ। फिर उसके बाद बाद में इसको आप शेप डबल मतलब दोनों हाथ से दे सकते हैं, अदरवाइज़ ये बहुत ईज़िली बना है और बहुत जल्दी बना था, मुझे बहुत पसंद आया, घर में भी सबको पसंद आया। आप भी एक बार ज़रूर बनाइए और बनाने के बाद शेयर ज़रूर करिएगा इसको ऐसे बनाना है।
आप इसको इसमें dryfruit बहुत सारे ऐड कर सकते हैं, ऊपर से भी आप इसको डेकोरेट कर सकते हैं। मेरे पास जितना था मैंने उसके हिसाब से डेकोरेट किया है। दोबारा भी मैं आपको दिखा देती हूँ कि किस तरीके से बनाना है। बहुत ईज़िली इसका शेप बन जाता है, क्योंकि वो बेसन का लड्डू हम जो बनाते हैं घी में भूज के ऐसे करके, उसमें बहुत ज़्यादा मुझे ये लगता है बांधने में बहुत थोड़ी सी प्रॉब्लम होती, बट इसमें मुझे बाइंडिंग करने में बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं हुई है। एक हाथ से ही बहुत अच्छा शेप आ जा रहा था। इसको सिर्फ आपको हल्का हल्का सा प्रेस करना है और ये ईज़िली बन जाता है गोल। एक हाथ से ही देखिए कितना अच्छा शेप मैंने बना दिया है। और यहाँ पे मैं कोशिश कर रही हूँ कि आपको अच्छे से दिखा सकूँ, क्योंकि थोड़ा सा लाइटिंग का प्रॉब्लम है, सॉरी इसकी वजह से थोड़ा सा कलर थोड़ा इधर उधर हो रहा है। जब लाइट का फोकस थोड़ा पड़ रहा है तो थोड़ा अच्छा दिख रहा है। तो यहाँ पे देखिए मेरा बन के रेडी हो चुका है, जिसे मैं डेकोरेट कर रही हूँ। मेरे पास थोड़े से बादाम थे और ऊपर से मैंने इसको कट करके बारीक वाला भी किया है और हाफ कट के भी किया है। तो आप अपने अकॉर्डिंग इसको अदरवाइज़ ये टेस्ट में परफेक्ट है, परफेक्ट बना था।
डेकोरेट।
और इसके अंदर मैंने किशमिश डाला है। आप बहुत सारे dryfruit आपके पास हैं तो आप डाल सकते हैं, इसमें गोंद भी ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर कभी मुझे टाइम मिला या मैंने वीडियो बनाया तो मैं गोंद के भी लड्डू ज़रूर शेयर करूँगी। ये देखिए बहुत ही खूबसूरत लजीज लग रहा है। तो प्लीज़ अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, शेयर करिएगा। Thank you for watching, bye bye, take care, love you guys. आप।